नमस्कार, स्वागत है आप सबका Radhika's Kitchen में। आज मुझे चॉकलेट cupcake का बड़ा ऑर्डर मिला है। 150 cupcakes मुझे बना के देने थे। इन cupcakes को मैंने कैसे बनाया, कितना टाइम लगा मुझे इन cupcakes को बनाने के लिए और बनने के बाद इन्हें मैंने कहाँ स्टोर किया, ये सब जानकारी मैंने इस वीडियो में दी है। तो आखिर तक मेरे साथ इस वीडियो में बने रहिए। तो चलिए शुरुआत करते हैं cupcakes बनाने के लिए। सबसे पहले देखते हैं प्रीमिक्स कितना लेना है। तो प्रीमिक्स का वेट मैं आपको ग्राम में भी बताऊंगी और कप से भी बताऊंगी कितना कप लेना है। तो वेट मशीन के ऊपर मैंने बाउल रखा है और बाउल का वेट माइनस कर लेना है। यहाँ पे मैंने 200 ml का कप लिया है। 200 ml के कप से एक कप प्रीमिक्स पहले डाला और आधा कप प्रीमिक्स और लिया है, यानी कि टोटल डेढ़ कप प्रीमिक्स लेना है 200 ml के कप से। और ग्राम में नापेंगे तो 200 ग्राम प्रीमिक्स लेना है। आधा कप पानी मैंने यहाँ पे लिया है, उसमें से आधा पानी प्रीमिक्स में डाला है और इसे अभी अच्छे से मिक्स करना है। बाकी का बचा हुआ पानी भी मैंने इसमें अब ऐड कर दिया है और इसे अभी अच्छे से मिक्स कर लेना है। दो मिनट तक इसे अच्छे से मिक्स करना है। तो पूरा आधा कप पानी मुझे इस बैटर में लगा है। आपको कम या ज़्यादा भी पानी लग सकता है, वो प्रीमिक्स के ऊपर डिपेंड है। मैंने यहाँ पे सनफ्लावर ऑयल लिया है, इसमें से डेढ़ टेबल स्पून ऑयल इस बैटर में डालना है। आप सनफ्लावर की जगह पे सोयाबीन ऑयल भी यूज़ कर सकते हैं, लेकिन कोई भी स्मेल वाला ऑयल यूज़ ना करें, नहीं तो cupcakes में उस ऑयल का स्मेल आ जाएगा। अब इसे अच्छे से मिक्स करके लेना है। इस बैटर को एक बार अच्छे से मैंने स्पैचुला से मिक्स करके लिया है। इस तरह का बैटर होना चाहिए, ना इससे ज़्यादा पतला ना इससे गाढ़ा, एकदम परफेक्ट बैटर बनके तैयार है। मैंने यहाँ पे बड़ी पाइपिंग बैग ली है, इसे अब उल्टा करके इस ग्लास के ऊपर रखना है और इस पाइपिंग बैग में एक बाउल में का पूरा बैटर डाल देना है। मैंने यहाँ पे बड़ी पाइपिंग बैग ली है, इसलिए इसमें पूरा बैटर आ जा रहा है। अगर आप छोटी पाइपिंग बैग लेते हैं तो उसमें इसमें का आधा ही बैटर उसमें आएगा। अब इस तरह से पूरा बैटर इस पाइपिंग बैग में डाल लेना है और पाइपिंग बैग में पीछे साइड में एक गार्ड बांध लेनी है। गार्ड बांधने से बैटर पीछे साइड से बाहर नहीं निकलेगा। Cupcakes बनाने के लिए मैंने इस तरह का ये मोल्ड लिया है। अगर आपके पास इस तरह का मोल्ड नहीं है तो आप इसकी जगह पे सिलिकॉन या फिर एल्यूमिनियम का भी मोल्ड का यूज़ कर सकते हैं cupcakes बनाने के लिए। तो ये मैंने यहाँ पे cupcakes लाइनर्स लिए हैं, इनको अभी इस मोल्ड में रख लेना है। आपको ये मार्केट में अलग-अलग कलर और प्रिंट में भी मिल जाएंगे। मेरे पास नहीं थे, अभी फ़िलहाल यही थे तो इसी का मैं यूज़ कर रही हूँ। अब मैंने यहाँ पे पाइपिंग बैग को आधा इंच जितना कट करके लिया है।
अब इस बैटर को इन मोल्ड में डाल लेना है। आधे से भी कम बैटर इन मोल्ड में डालना है, उससे ज़्यादा नहीं डालना है। स्पून का भी यूज़ कर सकते हैं आप इस बैटर को डालने के लिए, लेकिन स्पून से ज़्यादा इस पाइपिंग बैग से ही प्लेन और अच्छे से Cupcakes बन के आते हैं। तो आप एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा पाइपिंग बैग से डाल के। तो इस तरह से ये पूरे मोल्ड में ये बैटर डाल के लेना है। तो इतने बैटर में पूरे बारह Cupcakes बन के तैयार हो जाते हैं। अब इस मोल्ड को दो बार टैप करके लेना है और ओटीजी में बेक करने के लिए रखना है। जब मैं Cupcakes का बैटर बना रही थी तो उसी टाइम पर मैंने ओटीजी को 170 डिग्री सेल्सियस पे 10 मिनट के लिए फ्री हीट होने के लिए रखा था। अगर आपके पास ओटीजी नहीं है तो आप इन Cupcakes को कढ़ाई या पतीले में भी बेक कर सकते हैं, लेकिन पहले कढ़ाई या पतीले को अच्छे से फ्री हीट करके लीजिए 10 मिनट के लिए। मिडल वाली रैक के ऊपर इन Cupcakes मोल्ड को रखना है और 170 डिग्री सेल्सियस पर 15 मिनट के लिए इसे बेक होने के लिए रखना है। तो ये टाइमर जो है वो कम ज़्यादा भी हो सकता है, वो ओटीजी के ऊपर डिपेंड है कि आपका कितने लीटर का है। तो देखिए 15 मिनट हो चुके हैं और Cupcakes बन के तैयार है। कितने अच्छे से एक लेवल में सारे Cupcakes बेक होके तैयार हो गए हैं। तो मैंने जो बैटर बनाया था 200 ग्राम प्रीमिक्स लेकर, इसमें पूरे 12 Cupcakes बन के तैयार हो जाते हैं। तो मुझे इसी तरह से ऐसे 150 Cupcakes बनाने थे, तो मैंने 13 टाइम्स इस तरह से बैटर मिक्स करके इन Cupcakes को बनाया है। मेरा जो ओटीजी है उसमें एक बार में सिर्फ 12 cupcake ही बन के तैयार हो जाते हैं। तो फिर इसीलिए मुझे ज़्यादा टाइम लगा इतने सारे Cupcakes बेक करने के लिए। तो अब इन Cupcakes को ठंडा होने देते हैं, तब तक क्रीम फेंट के लेते हैं। तो मैंने यहाँ पे एक क्रीम भी फेंट के ली है और मैंने यहाँ पे ये चॉकलेट गनाश लिया है। तो चॉकलेट गनाश कैसे बनाते हैं अगर आप ये नहीं जानते हैं तो चॉकलेट गनाश कैसे बनाते हैं इस वीडियो की लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दी हुई है, वहाँ जा कर के आप क्लिक करके मेरे वीडियो को देख सकते हैं। उस वीडियो मैंने चॉकलेट गनाश कैसे बनाते हैं, फिर कहाँ स्टोर करते हैं और कितने दिनों तक ये चॉकलेट गनाश रहता है और किन किन चीज़ों में इसका यूज़ होता है, वो सब जानकारी डिटेल में मैंने उस वीडियो में दी है। तीन चम्मच चॉकलेट गनाश क्रीम में डालना है और मैंने यहाँ पे लिक्विड चॉकलेट कलर लिया है, इसके तीन से चार ड्रॉप्स इस क्रीम में डालने हैं और इसको अच्छे से मिक्स करना है, हल्के हाथ से मिक्स करना है। चॉकलेट गनाश क्रीम में डालने से क्रीम में भी चॉकलेट का टेस्ट आएगा और थोड़ा सा ब्राउन कलर भी आएगा क्रीम को। देखिए इस तरह से मैंने इसे अच्छे से मिक्स करके लिया है। मैंने यहाँ पे जो नोज़ल लिया है वो है नूर कंपनी का एन वन नोज़ल। इस नोज़ल को अभी पाइपिंग बैग में डाल लेना है और इस पाइपिंग बैग में अभी क्रीम को भर लेना है।
अब ये क्रीम को पाइपिंग बैग में भर लिया है। अब इसको एक cupcake उठा के आपको दिखाती हूँ फ्लावर कैसे बनाने हैं। तो बस बहुत ही आसान तरीका है ये फ्लावर बनाने का। सेंटर में हमें नोज़ल रखना है और बस राउंड घुमा के ये फ्लावर बनाने हैं। बहुत ही आसान तरीके से ये फ्लावर बन के तैयार हो जाते हैं। बहुत इजी डिज़ाइन है। सारे Cupcakes के ऊपर मैंने सेम ही डिज़ाइन बनाई है, क्योंकि इतने सारे Cupcakes थे, अगर मैं चेंज डिज़ाइन बनाती तो मुझे बहुत टाइम लगता और इतना टाइम नहीं था मेरे पास कि मैं अलग अलग डिज़ाइन बना सकूँ। तो इस तरह से मैंने सारे Cupcakes के ऊपर यही डिज़ाइन बना के ली है। आपको अगर ये ब्राउन कलर में नहीं चाहिए तो आप चॉकलेट गनाश और चॉकलेट कलर क्रीम में ऐड मत कीजिए, बस वाइट क्रीम से भी आप ये फ्लावर्स बना सकते हैं। मैंने इन Cupcakes को केक वाले बॉक्स में ही रखा है। इसके लिए अलग से Cupcakes के बॉक्स मिलते हैं, लेकिन मेरे पास इतने सारे क्वांटिटी में Cupcakes के बॉक्स नहीं थे, तो फिर इसीलिए मैंने ये वन के जी जो केक हम पैक करते हैं वही वाला बॉक्स लिया है Cupcakes रखने के लिए। तो एक बॉक्स में सोलह cupcake बैठे हैं। पाइपिंग बैग में की क्रीम ख़त्म हो गई है, तो अब और क्रीम हमें इस पाइपिंग बैग में भरनी है। तो ये क्रीम में देखिए हमने चॉकलेट गनाश डाला था, इस वजह से ये क्रीम ऐसे रखने से थोड़ी फटी फटी जैसी हो जाती है। तो इसको फिर से एक बार अच्छे से थोड़ा मिक्स करना है, उसके बाद ही पाइपिंग बैग में भर लेना है। अगर अच्छे से मिक्स करके नहीं भरेंगे तो फ्लावर वाली जो डिज़ाइन है वो अच्छे से नहीं आएंगी, तो इसलिए पहले अच्छे से एक बार मिक्स कर लीजिए, उसके बाद ही पाइपिंग बैग में इस क्रीम को भर के लेना है। अब हर cupcake को आपको उठाने की ज़रूरत नहीं है, ये बॉक्स के अंदर ही मैंने पूरे cupcake के ऊपर ये फ्लावर बना के लिया है। और अब मैंने ये चॉकलेट गनाश लिया है। तो पहले जो चॉकलेट गनाश लिया था क्रीम में डालने के लिए वो हल्का गाढ़ा था, ये जो चॉकलेट गनाश है ये हल्का पतला मैंने थोड़ा करके लिया है। और इसको अभी मैंने एक पाइपिंग बैग में भर लिया है और सामने से हल्का सा कट कर लिया है पाइपिंग बैग को। और बहुत आसान तरीके से बस हाथ को आगे पीछे करते हुए सारे Cupcakes के ऊपर ऐसे ही डिज़ाइन बना के लेनी है। क्रीम में भी हमने चॉकलेट गनाश का यूज़ किया था और ऊपर में भी हम चॉकलेट गनाश डाल रहे हैं, तो ये Cupcakes में पूरा चॉकलेट का फ्लेवर आएगा। ये Cupcakes बच्चों के लिए जाने वाले थे, तो बच्चों को तो वैसे भी चॉकलेट पसंद है। रात के बारह बजे से मैंने Cupcakes बनाना स्टार्ट किया था, तो मॉर्निंग में सात बजे तक मेरे Cupcakes बन के रेडी हो गए थे। साढ़े सात बजे वो Cupcakes लेने के लिए आने वाले थे, तो अभी आधा घंटा बाकी था। एसी ऑन करके उस रूम में मैंने इन सारे Cupcakes के बॉक्स को रखा था। फ्रिज में इतनी जगह नहीं थी कि सारे Cupcakes के बॉक्स उसमें आ जाए, तो इस तरह से मैंने अपने chocolate cupcakes का ऑर्डर कंप्लीट किया। आशा करती हूँ कि मैंने इस वीडियो में जो भी जानकारी दी है वो सब आपकी समझ में आई होगी। तो मिलते हैं ऐसी ही एक नई रेसिपी के साथ अगले वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।